दोस्तों wwe के अंदर Bobby Lashley को injured करने का सीन कुछ ज़्यादा ही चल रहा है। हमने देखा एलिमिनेशन चैम्बर में किस तरीके से Bobby Lashley injured हुए। खैर वो तो एक स्टोरी लाइन थी क्योंकि Bobby Lashley तो रॉयल रंबल में ही injured हो गए थे, इसीलिए wwe को Bobby Lashley को हर हाल में एलिमिनेशन चैम्बर में injured दिखाना था। अब एक लाइव इवेंट चल रहा था न्यू कास्टल के अंदर, जहां पे Drew McIntyre versus Bobby Lashley के बीच में मैच चल रहा था। तो यहाँ पे होता यह है कि Bobby Lashley रोप से टकराते हैं, जिसकी वजह से जो रोप है वो टूट जाती है, जिसकी वजह से Bobby Lashley रिंग से नीचे काफ़ी स्पीड से गिरते हैं। अब यार ये रोप टूटने का जो सिस्टम है वो तो एक स्क्रिप्टेड होता है, लेकिन drewmcintyre जिस तरीके से एक्सप्रेशन दे रहे थे उसको देखकर लग रहा था कि ये जो इंसिडेंट है वो रियल है। और drewmcintyre जिस तरीके से देख रहे थे Bobby Lashley को, उन्हें लग रहा था कि शायद Bobby Lashley की इंजरी ना हो गई हो। अब बाद में रेफरी भी आकर चेक करते हैं Bobby Lashley को, बट Bobby Lashley किसी तरीके से रिकवर करके रिंग के अंदर जाते हैं और मैच को कंटिन्यू करते हैं। तो यार अगर आप लोग को वो वीडियो देखनी है तो Bobby Lashley के ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट पर जाकर चेक कर सकते हो, साथ में मुझे भी इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। मैं इस वीडियो को नहीं दिखा सकता क्योंकि कॉपीराइट क्लेम का डर है। तो बस यार वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबाना ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप लोग को सबसे पहले मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।